मैं डॉक्टर अनघा कुलकर्णी आज आपसे बात करूंगी kidney stone, urine stone. इसमें आपको शरबत कौन से लेने हैं, जूसेस कौन से लेने हैं, क्योंकि जैसे ही आप डॉक्टर के पास जाते हो और आपको kidney stone या यूरिन स्टोन आपको डिटेक्ट हो जाता है तो आपको बताया जाता है कि आप पानी बहुत ज़्यादा लो। और जैसे ही आप घर आते हो पानी ज़्यादा पीना चालू कर देते हो तो आपको समझ में आता है कि ज़्यादा पानी पीने से भी आपको पेट में दर्द होने लगता है। तो आपको समझ में आता नहीं कि आपको क्या लेना चाहिए। देखिए, इसमें ऐसे करना चाहिए, सिर्फ पानी लेने से कुछ भी नहीं होता है। अपने को अपनी जो किडनीज और यूरिन जो होता है ना, उसमें से सब गंदगी निकाल देनी रहती है। और दूसरी बात, मतलब वो फ्लश होनी चाहिए अच्छी तरह से। सिर्फ पानी से तो आप ज़्यादा पानी पीने से तो वो फ्लश तो हो जाएंगी, लेकिन वो साफ़ नहीं होंगी। और साफ़ होने के लिए आपको आपके डाइट में बिल्कुल ही बहुत ध्यान देना पड़ता है। और ऐसे भी नहीं कि आपको ऐसे कोई बताता भी नहीं है कि आपको परफेक्ट डाइट क्या लेना चाहिए और आपको क्या नहीं लेना चाहिए। सिर्फ आप पानी की बोतल अपने साथ में कैरी करते हो और अगर आपको शरबत लेना है तो नींबू शरबत आप साथ में कैरी करते हो। इससे तो आपको बहुत ज़्यादा इसके बारे में कुछ जानकारी नहीं रहती। इसीलिए मैं happy and healthy life at home इस चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे आज आपके साथ बात करूंगी। kidney stone में आपको पानी पीने से भी ज़्यादा अच्छा कौन से जूस लेने हैं, कौन सा सूप लेना है, कौन सा फ्रूट लेना है। मैं जितना जल्दी आपको बताना चाहूँगी इतना चाहूँगी। इसके लिए मैं आपको उसके गुण नहीं बताऊँगी, लेकिन आपको क्या खाना है क्या खाना नहीं है ये तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगी। देखिए, जैसे ही हमें ऐसे लगता है कि हमें सूप लेना है तो पहले सबके ध्यान में आता है, अरे अरे अपने को पालक का सूप लेना है, स्पिनच का सूप लेना है, बीट का जूस लेना है, बीट लेना है। लेकिन देखिए, स्पिनच, बीटरूट ये तो अवॉइड है इसमें बिल्कुल ही। स्पिनच और बीटरूट आप इसमें नहीं ले सकते। टोमेटो भी आप बिल्कुल ही नहीं ले सकते, क्योंकि इनकी वजह से वो जो स्टोन है वो बढ़ सकता है। और अगर आपका पहले स्टोन गिर गया है तो वापस फॉर्म होने के लिए स्पिनच, टोमेटो और बीटरूट ये हेल्प करते हैं। इसका मतलब इनसे वापस आपको स्टोन हो सकता है। इसीलिए ये तीन चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए। तो आपको क्या खानी चाहिए? आपको पोटैटो खाना चाहिए, स्वीट पोटैटो आपको छोड़ देना है।
पोटैटो आपको खाना है, स्वीट पोटैटो छोड़ देना है, बैंगन आपको छोड़ देना है। तो आपको क्या खाना है? आपको कैबेज खा सकते हो, आप कैरेट खा सकते हो, गाजर खा सकते हो, मूली खा सकते हो, आप काकड़ी खा सकते हो। और देखिए, एक तो बात आपको मैं बता दूँ कि ये 4-5 ही आप सब्जियां आप खाइए, ज़्यादा आप कुछ मत खाइए, क्योंकि ज़्यादा खाने से आपको किडनी को तकलीफ़ हो सकती है। और जो मैं बता रही हूँ ना, उसमें विटामिन्स भी बहुत है, न्यूट्रिएंट्स भी बहुत है और ये एंटी इन्फ्लेमेटरी है। और ये जब आप चीज़ें बनाओगे ना, मैंने जैसे बताया कि गाजर, मूली, काकड़ी, कैबेज, कॉलीफ्लावर और करेला और कद्दू। और एक चीज़ आप मत भूलिएगा, आप बीनस, सभी तरह के बीनस खा सकते हो, राजमा खा सकते हो और लेंटिल्स सभी तरह के, मतलब फली सब्जियां जो बोलते हैं ना, वो फली सब्जियां सब खा सकते हो, उसका जूस भी करके ले सकते हो। और उसमें आप गार्लिक, ओनियन और जिंजर और मिर्ची बिल्कुल ही नहीं लेना, आप ढबू मिर्ची लेना, बड़ी वाली वो गोल गोल मिर्ची रहती है ना, बेल पेपर जिसको बोलते हैं, वो खा सकते हो। वो अपना सिंपल वाली, वो अपनी मिर्ची जो रहती है ना, वो आप नहीं खाना। और जैसे गार्लिक, ओनियन, जिंजर और कोतमीर, कोतमीर तो आप अपने को बहुत अच्छी लगती है, और ये सब सूप में डाल के आप ले सकते हो। और मैंने जो बताया है सब्जियाँ, वो आप सब्जियाँ खा सकते हो। अनाज में तो आप कोई भी अनाज खा लो, कोई परहेज़ नहीं है, लेकिन दाल में तो आपको 2 दाल खानी है, मतलब तूर दाल और मूंग दाल आपको खानी है, और आपको चना दाल बिल्कुल ही नहीं खानी है, और उड़द की दाल आपको बिल्कुल नहीं खानी है। तो आप पूछेंगे इडली वगैरह खाएंगे क्या, तो नहीं खाएंगे, आप नहीं खा सकते हो। और बेसन की कोई भी चीज़ आप बिल्कुल ही नहीं लेना, नहीं तो आपको किडनी को अफेक्ट कर देंगी। और देखिए, आपका स्टोन बढ़ जाएगा ना, तो आपकी तकलीफ़ कितनी है ये आपको ही मालूम है, तो इसकी वजह से आपको ये परहेज़ तो बिल्कुल ही करना है। अभी देखिए, आप कौन से शरबत ले सकते हो, या आप नींबू का शरबत ले सकते हो, आप ऑरेंज जूस ले सकते हो, आप कोकम शरबत ले सकते हो, शुगर केन जूस ले सकते हो और नारियल पानी ले सकते हो। इतना तो आप कर ही सकते हो। और पोमग्रेनेट जूस जो है ना, दाड़िम रस, ये तो आप ले सकते हो। इतने ही जूस इस आप ले सकते हो। और फ्रूट्स के बारे में अगर मैं बताऊं तो ड्राई फ्रूट आपको कोई भी नहीं चलेगा, कोई भी ड्राई फ्रूट आप ना बादाम लो या काजू लो ना अखरोट लो, ये बिल्कुल बिल्कुल ही नहीं चलेंगे, पिस्ते नहीं चलेंगे। तो आपको दो ही चीज़ें चलेंगी, एक तो या डेट्स मतलब खजूर, और दूसरी बात है मनुके। तो ये दो ही चीज़ें आप खा सकते हो, बाकी के ड्राई फ्रूट्स आप बिल्कुल ही अवॉइड कर देना है। अभी फलों में मैं बता दूं कि आपको कौन से आपको फल खाने हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि आपको आप कभी भी सोचते हो तो फल खाने के बारे में जब सोचोगे तो वो पूरा ही फल खाना है, सिर्फ पोमग्रेनेट का आप जूस बना के खाना है। और फल तो वैसे ही आपको पूरे खाने हैं, क्योंकि वैसे भी आपको लिक्विड बाकी के जूस में और शरबत में से जाने वाला है। ज़्यादा पानी मत पिए, इनमें से ज़्यादा पानी आपको जाना चाहिए, इनमें से ज़्यादा लिक्विड आपको जाना चाहिए। और फ्रूट जो है ना, ये अखे अखे फ्रूट खाना सीख लो तो उसमें से फाइबर भी आपको मिलता है, और जब फाइबर आपको मिलता है तो आपके शरीर में से हीट कम हो जाती है, और हीट कम होने से आपकी किडनीज जो रहती है वो डिहाइड्रेट नहीं होती और उसमें ज़्यादा गंदगी जमती नहीं है। देखिए, गटर में पानी बहता रहता है तो गटर जमता नहीं है, गटर में पानी नहीं, गटर में पानी अगर ज़्यादा हीट होती है तो गटर का पानी सूख जाता है और वो थम जाता है। ऐसा ही कुछ ये किडनी का सब सिस्टम चलता रहता है। तो एक तो आपको बता दिया मैंने कि ड्राई फ्रूट्स कौन से खाने हैं और ड्राई फ्रूट्स कौन से नहीं खाने हैं। और एक बात बता दूँ, आप कोई भी मिल्क शेक नहीं ले सकते, क्योंकि आपको मिल्क तो बिल्कुल अवॉइड करना है, मिल्क नहीं आपको लेना है, उससे आपकी पथरी बढ़ जाएगी। तो आपको फ्रूट्स जो है वो आखे फ्रूट्स खाने हैं। इसमें आप एप्पल खा सकते हो, पाइन एप्पल खा सकते हो, केले खा सकते हो, चीकू खा सकते हो, वाटरमेलन खा सकते हो, तरबूज खा सकते हो। इतने ही फल आपको खाना है। बाकी के और ऑरेंज वाले मतलब जो खट्टे फल हैं वो तो आप सभी फल खा सकते हो। लेकिन एक बात आप ध्यान में रखना, आप दूध वाली चीज़ कोई भी नहीं खाना, तो आइसक्रीम भी आप नहीं खाओगे और मिल्क शेक भी आप नहीं खाओगे, लेकिन आप फ्रूट जूस ले सकते हो, वो रफेज के साथ रह सकते हो, फाइबर उसमें रहना ही चाहिए, उससे हीट कम हो जाती है। और एक बात मैं जाते जाते बोल दूं कि आपको नॉनवेज कुछ भी नहीं खाना है, आपको ना एग लेना है, ना मीट लेना है, ना फ़िश लेना है, किसी भी तरह का आपको नॉनवेज नहीं खाना है। और अल्कोहल को तो बिल्कुल देखना भी नहीं है, आपको छूना भी नहीं है। और खाने में तो आप सभी तरह के अनाज खा सकते हो, रोटी खा सकते हो, पूरी खा सकते हो और ब्रेड भी खा सकते हो। इतना अगर आप ध्यान में रखोगे तो kidney stone का आपको बिल्कुल ही डर नहीं लगेगा और जो स्टोन है वो भी पिघल के निकल जाएंगे। और इसके बाद में आपको डाइट जो प्लान रहता है, सुबह से शाम तक आपको किडनी में के स्टोन के पेशेंट को जो डाइट प्लान रहता है वो परफेक्ट डाइट प्लान में अगला वीडियो मैं उसी के ऊपर बनाऊंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।